नमस्कार दोस्तों मीना बुटिक में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम फिर आपके लिए एक बड़ा ही जवर्दस्त वीडियो लेकर आया हूँ इसे बोलते हैं वील ट्रैसिंग इसका यूज कैसे करते हैं और ये हमारी स्टिचिंग बुटिक लाइन में किस तरह से यूज आता है और किस तरह हमारे लिए हेल्पूल है तो ये जान लेते हैं वीडियो में आगे बनने से पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा तो चलिए जान लेते हैं दोस्त और यह जो tools बगरा है इन्हें आप online खरीद भी सकते हैं तो मैंने वहाँ पर उसका link भी दे रख्था है चैनल पर आप जाकर देख्थख सकते हैं फिलाल इस wheel tracing का use कैसे करते हैं जान लेते हैं जब भी blouse cutting करते हैं suit cutting करते हैं one side साइट मार्किंग लगाने में मैं प्रोब्लम आती है तो यह हूं किस तरह करते हैं किस कीति है क्जांत एले क्या एक तरफ मुझे कापी दिक्कत आती है उसके लिए क्या करना चाहिए तो यह वील ट्रेसिंग इस तरह से मार्किंग के उपर लेंगे, इस तरह से थोड़ा सा फ्रेस करते हुए इसे, और iç तरह से इसे भूमा देंगे, ठीक है, यह मार्किंग सेम इस साइड में आपके चप जाएगा, यह देखे belief यहाँ पर यह मुझे दिख रहा है, तो इस तरह से आप इस पर मार्किंग चप किया, निशान दूसरे साइड में आ जाएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे यह मुझे दिख रहा है आपको नहीं दिख रहा होगा साइड इस तरह से आप इसे दूसरे साइड इसकी साइटा से मार्किंग कर सकते हैं ब्लाउज में, सूर्स में, चूड़दार में या और कोई भी आप दो लेयर, तील लेयर में कटिंग करते हैं तो आपको मार्किंग लगाने के लिए काफी हेलपुल है दोस्तों कई दपर क्या होता है कि कई हैवी ड्रेस होती है, मोटा कपड़ा होता है और उनमें एकुरेट सलाई और मार्किंग लगाने की ज़रुत पड़ती है तो उसमें क्या होता है कि ये मार्किंग थोड़ा कम दिखे उसके लिए आपको क्या करना होता है, ऐसा कार पेपर ले और जो मोटा कपड़ा होता है उसके इस तरह से ले बलब जो कार्बन हो वो इस साइड में हो इसमें और हलका हलका मार्किंग के उपर आप पुश करेंगे इस तरह से हलका, ज्यादा तेज भी नहीं हलका पुश करेंगे तो इस साइड में आपका जो है निशान दिखने लग जाएगा वहाँ निशान जब भी आपको दिखेगा वहाँ पर आप दुबारा से चोक से निशान पैंसिल से निशान लगा सकते हैं तो इस तरह से इस वील ट्रेसिंग का उप्योग होता है उमीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको जरूर पसंद आयोगा वीडियो लाइक जरूर करें हमारे चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और साथ में बेल का इकन जरूर से दबाएं ताकि ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग मज़ेदार वीडियो आपको देखने को मिलती रहें तो आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलूँगा आपसे एक नए वीडियो के साथ तब तक हमारे साथ बने रहें धन्यवाद